आज मैं कुछ खास ट्रिक और टिप्स के साथ आलू पराठा बताऊंगी कि जैसे बहुत सारे प्रॉब्लम होती है कुछ लोगों को, जैसे कि साइड से पराठे कच्चे रह जाते हैं और गोल नहीं बन पाते हैं या फट जाते हैं और ऐसे सारी बहुत सी प्रॉब्लम होती हैं, उन सबको आज मैं क्लियर करूँगी और ख़ास टिप्स के साथ मैं बताऊँगी कि आलू पराठा ऐसे बॉल जैसे फूले फूले आलू पराठा कैसे बनाएँ और ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं होंगे, जिनको खाने में बहुत मज़ा आने वाला है और बहुत टेस्टी बनते हैं। आज मैं सारे टिप्स बताऊँगी कि कैसे ऐसे फूले फूले पराठे बनाने हैं। तो ये कुछ खास टिप्स हैं जिनको हमको ध्यान रखना है। कुछ लोग इस तरह से बताते हैं कि हमको साइड से इस तरह के से तोड़ के आलू पराठा खाना पड़ता है, तो ये सब कुछ नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर ये वीडियो पूरी देख ली तो। ये हमारे आलू कुछ बड़े थे, दो पीस में कट करके हमने इन पे दो सीटी लगा ली और तब तक मैंने यहाँ लिया आटा, हल्का सा डाला उसमें नमक और थोड़ी सी हल्दी, कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी डाली। ये सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम गूँथेंगे पराठे का आटा। तो पराठे का आटा आप कहेंगे कुछ अलग होता है, तो हाँ जी हाँ, बिल्कुल अलग होता है। ये आटा हम एकदम स्मूथ और एकदम सॉफ्ट गूँथेंगे, जिसमें एक अलग सी लचक होती है। और इधर मेरे आलू पक चुके थे, तब तक मैंने इनको साइड में रख दिया ठंडा करने के लिए। तो ये आटा हम क्या करेंगे, गूँथने के बाद ये देखिए अभी जैसे इसमें थोड़ा दरदरापन दिख रहा, ये चीज़ नहीं आनी चाहिए, तो हम और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको और गूँथेंगे। इसको थोड़ा ज़्यादा गूँथना पड़ता है, जितना अच्छा हमारा आटा गूँथेगा उतना अच्छा पराठा बनेगा। तो इसमें हमने गूँथने के बाद थोड़ा सा तेल लगा लिया है, मस्टर्ड ऑयल, कोई भी ऑयल आप लीजिए, थोड़ा सा लगा दीजिए, थोड़ा नरम हो जाता है इससे आटा। और इसको हम गीले कपड़े से पंद्रह से बीस मिनट तक ढक लेंगे, लेकिन मैंने प्लेट से ढक लिया। और फिर मैंने ये मैसर से आलू को एकदम बारीक कर दिया है, इसमें कोई भी ऐसे गुठली सी नहीं रहनी चाहिए, एकदम महीन इसको पीसना है। और ये आप चाहे कद्दूकस से करिए, चाहे ये मैसर से, बहुत अच्छा होता है। तो ये मैसर से ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। अब ये रख दिया मैंने साइड में, इधर चढ़ा दी मैंने कढ़ाई। कढ़ाई पे दो से तीन चम्मच मैंने डाला मस्टर्ड ऑयल और इसमें डाल दिया, गर्म होने के बाद मैंने डाल दी थोड़ा सा हींग। ये लिया मैंने कसूरी मेथी और कसूरी मेथी को हाथ से मैश के मैंने इसमें डाल दिया और थोड़ी सी डाल दी मैंने हल्दी। अब आलू डाल दिया हमने कढ़ाई पे और स्वाद अनुसार डालेंगे हम इसमें नमक।
इसको हम थोड़ी देर भून लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम स्वाद अनुसार इसमें मिर्च और थोड़ी सी खटाई। थोड़ी सी नहीं, खटाई थोड़ा ठीक ही पड़ेगी क्योंकि चटपटा नहीं होगा, खट्टा नहीं होगा तो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखा है जो हमारा ये स्टफिंग है, कितनी अच्छी मेल बनी है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है कढ़ाई पे। तो इस तरह से बनाना है। पराठे के लिए हमने लिया पचास ग्राम मस्टर्ड ऑयल और इधर आटा हमारा एकदम सॉफ्ट, एकदम स्मूथ, ये देखिए कैसी लचक है ना, ऐसी लचक आनी चाहिए आटे पे तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, होगी बनाने में। तो ऐसे गोल गोल पेड़े बना लेने हैं और हाथ की मदद से इसे थोड़ा इसको चौड़ा कर लेना है। अब हम इसमें आलू की स्टफिंग भरेंगे और इसे बाएँ हाथ से नीचे से पकड़ के ऊपर से गोल गोल करके इसको एकदम जैसे पेड़ा बनता है उस तरह से इसको गोल गोल घुमा के पूरा बंद करना है कि ऊपर से बिल्कुल भी खुला ना रहे। और इसमें डिप करना है थोड़ा इसको सूखे आटे में। और ये देखिए गोल गोल पराठा हमारा बनता है। इसमें देखिए कितना अच्छा लग रहा है, एकदम गोल, कहीं से कोई कमी नज़र नहीं आएगी। और इसको हमने डाल दिया तवे पे। ये हमने दूसरा पेड़ा लिया आटे का, ऐसे बॉल की तरह इसको गोल गोल बनाना है दोनों हाथ की मदद से। और इस तरह से हमको इसको चौड़ा करना है, या आप थोड़ा चकला बेलन से भी कर सकते हैं। और इस तरह से भरना है इसमें आलू कि कहीं से भी बाहर ना निकले। और हमको थोड़ा ध्यान रखना है कि आटा थोड़ा ऐसा लें, थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं कि जिससे फटे ना। और इस तरह से हमको इसमें ऑयल लगा देना है तवे पे। जब ये दो मिनट हमको एक तरफ पकाने के बाद दूसरी तरफ इसको पलटेंगे, तब हम एक साइड से इस पर तेल लगाएंगे, फिर उसको पलट के दूसरी साइड भी तेल लगाएंगे। तो ये देखिए ये एकदम फूल के हमारा पराठा तैयार है। ये हमने दूसरा पराठा डाला उसी तरह से और ये देखिए इस पर भी हम हल्का सा तेल लगाएंगे। आप चाहें तो देसी घी में भी पराठे बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ किया है। मुझे ये पराठे मस्टर्ड ऑयल में अच्छे लगते हैं। और इस तरह से हमारे पराठे अगर ऐसे बनेंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। अब मैं और अच्छे से दिखाऊंगी कि कैसे ऐसे पराठे बन रहे हैं। पहले आप ये देख लीजिए कि इसको जैसे फूल जाते हैं तो साइड से जैसे हमको लगता है कि पक चुका है, फूल गया है तो पक चुका है, तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। इनको साइड से दबा दबा के पकाना है। तो ये हम हल्का सा बीच में बेलन को घुमाएंगे और चारों तरफ से इस तरह से घुमाएंगे बेलन को कि कहीं से मोटा कहीं से पतला हमारा पराठा ना रहे। तो इस तरह से जब ये दो मिनट हो गया था, हमने पराठा पलटा तो ये खुद ही फूल चुका था मेरा पराठा। और इस तरह से मैंने दोनों तरफ इस पर ऑयलिंग कर दी है।
और आप चाहें तो ऑयल थोड़ा ज़्यादा यूज कर सकते हैं, थोड़ा कम यूज कर सकते हैं, ये अपने ऊपर है। लेकिन हमारे पराठे फटेंगे नहीं, अगर इस तरह से बनेंगे तो पराठों में कभी कोई शिकायत नहीं आएगी। और ये पराठे बहुत स्वादिष्ट और बहुत टेस्टी होते हैं। तो जैसे आप video को बीच में मिस करते हैं ना तो फिर उस तरह से नहीं बन पाता है। फिर ये होता है कि नहीं, हमने जो दिखाया था वो कुछ अलग था, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम वही दिखाते हैं जो हम अपना करते हैं। और एकदम मैं चाहती हूँ एकदम क्लियर करके अपनी चीज़ों को एकदम परफेक्ट ढंग से मैं बताना चाहती हूँ। थोड़ा video मेरा इसीलिए थोड़ा बड़ा हो जाता है, लेकिन ये है कि जो भी मेरे से सीखे उसको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ये video मैं इसलिए बनाती हूँ। और मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने लोग मेरी video को देखते हैं, नहीं देखते हैं, लेकिन जो मुझे आता है वो बताने के लिए मैं तैयार रहती हूँ। आप लोगों का भी फ़र्ज़ बनता है कि थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करें। मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ और पूरे डाउट क्लियर करूँगी हर रेसिपीज़ का, कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। लेकिन ये तभी होता है जब मन खुश होता है, थोड़ा सपोर्ट मिलता है, तभी मुझे वो सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, इसलिए थोड़ा मन नहीं होता है कि क्या करूँ क्या ना करूँ। नॉर्मल स्टाइल और पहाड़ी स्टाइल दोनों अंदाज में बताऊँगी आज पराठा कैसे खाते हैं। मेरी youtube फैमिली से चाहे जितने कम भी देखे मेरी वीडियोस, चाहे वो बीस या तीस देखें तो मुझे बहुत बड़ी खुशी मिलती है। और इस तरह से मैं शेयर करती हूँ कि जैसे मतलब मैं पता नहीं कितने लोगों को दिखाने वाली हूँ, कोई भी डाउट्स नहीं रखती अपनी रेसिपी में। आप ये देख सकते हैं मेरे वीडियोस में मैं वही दिखाती हूँ जो मैं करती हूँ। तो मेरे आपने देखे होंगे इस बीच में कोई भी पराठा ना फटा और ना बिना फूले निकला। मैंने इतने सारे पराठे, मैंने सारे पराठे बनाए, जितना मैंने नाश्ते में बनाए थे मैंने सब दिखाए और कोई भी पराठा मेरा बिना फूले नहीं निकला और फटा तो बिल्कुल भी नहीं। ये देखिए खुद ही फूलते हैं पराठे। अगर इस प्रोसेस से अगर बने तो कभी कोई भी प्रॉब्लम पराठे में नहीं होगी। और सोचिए जो फूलते हैं ना पराठे और अच्छे से पकाए जाते हैं, उनका स्वाद बहुत अच्छा होता है। कोई भी बिना तारीफ़ किए तो नहीं रह सकता। और पता है कभी-कभी तो क्या होता है कि जैसे कोई आता है घर में और मैं इस तरह से पराठे बनाते बनाती हूँ और परोसती हूँ, तो सच कहूँ पराठे खा लेते हैं और फिर वो पूछते हैं कि पराठा किस चीज़ का था, तो आलू का कहो तो बिल्कुल नहीं मानेंगे। कोई कहेगा नहीं ये गोभी का था, कोई कहेगा नहीं ये किसी और, मतलब उनको लगता ही नहीं है कि ये आलू पराठा है, इतना टेस्टी ये बनता है। और आज मैंने बिना प्याज के बनाया है, दूसरे दिन मैं और अलग टेक्निक से बनाऊँगी और वो भी आप सबके साथ में शेयर करूँगी कि जो मैं अलग तरीके से बनाती हूँ। मैं हर चीज़ को एक ही जैसे नहीं बनाती, जैसे मैं अलग अलग तरीके से बनाती हूँ। आज मैंने ये बिना प्याज के पराठा बनाया है और दूसरे दिन मैं प्याज और कुछ और टेक्निक के साथ में पराठा बन, बताऊँगी। मैं कई तरह से पराठे बनाती हूँ, एक ही तरह से नहीं बनाती, क्योंकि एक ही तरह से खाने से आखिर कोई भी हो बोर हो जाता है, इसलिए थोड़ा अलग अलग तरीके से बनाओ तो उसका मज़ा कुछ और आता है। तो ये देखिए कैसे बॉल जैसे मेरे पराठे फूल रहे हैं और इसमें कोई भी आपको ऐसा नहीं है कि मैंने दिखाया ना, मैं क्लियर दिखा रही हूँ। जैसे मैं बना रही थी, जिस तरह से बना रही थी उस तरह से पूरे पराठे मेरे फूले। और देखिए मैंने इतने सारे पराठे बनाए, कोई भी बिना फूले नहीं है और फटा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से आप बनाने के बाद इसको सॉस के साथ में खा सकते हैं और ये बटर के साथ में खा सकते हैं। जिस तरह से भी अच्छा लगे आप इस तरह से बटर लगा के सॉस के साथ में खा सकते हैं। और ये आम का अचार है तो मैंगो पिकली अगर अच्छी लगती हो तो उसके साथ में भी खा सकते हैं। और ये होममेड मैंगो पिकली और इतना टेस्टी है ना, इतना चटपटा बना है, बहुत अच्छा बना है। मैंने बताया था कि पहाड़ियों का अंदाज़ कुछ अलग होता है, तो चाय के दीवाने होते हैं हम लोग, तो चाय चाय और पराठा, तो चाय का गिलास चाहिए इतना बड़ा और पराठा और बटर भी ले लेंगे, कोई नहीं, ये पसंद होता है हम लोगों को। और ये मैंगो पिकली सॉस ये किसी काम का नहीं है हमारा, तो हमारे उत्तराखंडी भाई बहनों को ये अंदाज़ बहुत अच्छा लगेगा। आप बताइए आप सबको कैसा लगा मेरा ये अंदाज़ और मेरी रेसिपी अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्लीज़ सपोर्ट करें।